ओके, आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ डार्क इफेक्ट हम अपनी वीडियोस के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हैं capcut में और अपनी नॉर्मल सी वीडियोस को सिनेमैटिक लुक प्रोवाइड कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते एंड मैं आपको दो तरीका बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप अपनी वीडियोस के ऊपर डार्क इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। जो तरीका आपको पसंद आएगा आप उसे यूज़ कर लेना। हाँ जी, वीडियो पे डार्क इफेक्ट अप्लाई करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं capcut. तो capcut के बारे में आपको एक चीज़ तो पता ही होगा, इसे यूज़ करने से पहले हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन यूज़ कर रहा हूँ, आप प्ले स्टोर के ऊपर जाना, वहाँ पे बहुत सारे वीपीएन मिल जाएंगे, किसी को भी आप इंस्टॉल करना एंड उसके बाद कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। सबसे पहले वीपीएन से आप कनेक्ट हो जाओ, then उसके बाद आप capcut को ईजिली यूज़ कर सकते हो। तो कनेक्ट कर दे भाई, हाँ कनेक्ट हो गया। अब उसके बाद capcut ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे डार्क इफेक्ट अपनी वीडियोस के ऊपर अप्लाई करने के लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, ठीक है। एक तो मैनुअली मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे एक्चुअली क्रिएट किया जाता है, then उसके बाद मैं आपको कुछ फिल्टर्स भी बता दूंगा जिसकी हेल्प से आप एक क्लिक में अपनी वीडियो के ऊपर डार्क इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैनुअली कैसे एडिट करना है वो देख लेते हैं। तो न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे एंड उसके बाद अपनी वीडियो को हमें सेलेक्ट करना होगा। तो इस वाले वीडियो को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड ऐड के ऊपर क्लिक कर देंगे तो हमारी वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी, ठीक है। आप देख सकते हो वीडियो ऐड हो गया। अब उसके बाद मैं आपको इसे प्ले करके दिखाऊं तो देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल सा है। अब इसमें डार्क इफेक्ट अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करते हुए एडजस्ट के ऊपर आपको आ जाना है, ठीक है। एडजस्ट के ऊपर आप आ जाना, then यहाँ पे काफ़ी सारे आपको टूल्स देखने को मिलेंगे। सबसे पहले ब्राइटनेस के ऊपर आके ब्राइटनेस को आपको थोड़ा कम करना है, कॉन्ट्रास्ट को आपको इंक्रीज़ करना है, सेचुरेशन भी आपको कम करना है, एक्सपोजर भी आपको कम करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ कॉन्ट्रास्ट को हमें इंक्रीज करके ये तीनों चीज़ों को कम करना है। अब ये कितना कम करना है ये आपके वीडियो के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। मैं जस्ट यहाँ पे कम करते गया, कोई ऐसा नहीं देखा कि यार कितना एक दस परसेंट करना है या फिर बारह परसेंट करना है, ठीक है। जितना आपकी वीडियो के ऊपर सूटेबल लगे उतना आप कम करना, जैसे कि सेचुरेशन और कम करना हमें चाहिए तब अच्छा रहेगा, एंड कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज करना चाहिए और ब्राइटनेस थोड़ा और कम करना नहीं चाहिए, इतना सही है, ठीक है। Then जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो दो चीज़ें हैं, एक ये एच एस एल और एक ये टेम्परेचर। तो टेम्परेचर के ऊपर आप आना और इसे यहाँ से जस्ट आपको कम करना है, ठीक है। ये टेम्परेचर को कम करते हो तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है H S L. H S L के ऊपर आपको आना है एंड यहाँ पे सभी कलर्स का सेचुरेशन और ल्यूमिनियस दोनों को कम करते हुए जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सभी कलर्स का ल्यूमिनियस और सेचुरेशन को कम करते हुए जाता हूँ। इसी तरीके से आपको हर एक कलर का सेचुरेशन एंड ल्यूमिनियस को कम करना है। Then उसके बाद आप देख पाओगे कि हमारी जो वीडियो है उसके ऊपर डार्क इफेक्ट अप्लाई हो गया है। मैं जस्ट इसे डन करता हूँ। ये हमारे प्रीवियस मतलब कि नॉर्मल वाली वीडियो और यहाँ डार्क इफेक्ट वाली देख सकते हो, ठीक है। ये एक टाइप का है, इसी में आप एक थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्रिएट कर सकते हो और वो भी देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है। मैं आपको दिखाता हूँ। वीडियो के ऊपर आपको क्लिक करना एंड यही एडजस्ट में जाना, सिर्फ एक छोटा सा आपको चेंज करना है, वो है H S L. H S L में आके जस्ट आप कोई कलर्स को, कोई एक कलर का सेचुरेशन को कम मत करना। जैसे कि मैं इस वाले कलर का सेचुरेशन को कम नहीं करता हूँ, नॉर्मल रहने देता हूँ, ठीक है। इवन मैं इसे थोड़ा इंक्रीज भी कर देता हूँ एंड उसके बाद इसे मैं डन करके दिखाऊं, देन आप यहाँ पे देख सकते हो ये थोड़ा सा और अच्छा लगने लगा देखने में, ठीक है। तो इस तरीके से आप ट्राई करके देख सकते हो कि आपकी वीडियो के ऊपर कौन सा कलर सैचुरेशन कम नहीं करने से अच्छा लग रहा है। तो ये था हमारा मैनुअल तरीका जिससे कि हम यहाँ पे इस तरीके का नॉर्मल सी वीडियो को इस तरीके का डार्क वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम एक शॉर्टकट को देख लेते हैं, मीन्स फिल्टर। फिल्टर को अप्लाई करके भी आप कर सकते हो अपनी वीडियोस को डार्क इफेक्ट में कन्वर्ट, है, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पे क्लिक करके जस्ट इसको नॉर्मल सबसे पहले कर लेता हूँ, एडजस्ट के ऊपर जाते हैं एंड यहाँ पे रीसेट कर देते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल हो चुका। अब उसके बाद इसमें आपको सिंपली सब फिल्टर के ऊपर क्लिक करना है एंड फिल्टर में ये जो फ्यूचर्ड सेक्शन है ना, इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे वाले मिल जाते हैं, ठीक है। फर्स्ट में आपको ये बी डब्ल्यू थ्री मिल जाएगा जो कि अच्छा है। इसमें सिर्फ आपको एक काम करना होगा, एडजस्ट के ऊपर जाके जस्ट आप इसका टेम्परेचर को कम कर देना, ठीक है। यहाँ से टेम्परेचर को कम कर देना है और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा इंक्रीज कर देना। देन यहाँ आप देख पाओगे इसमें भी काफ़ी अच्छा डार्क इफेक्ट आपको मिल जाता है, तो आप इसे यूज कर सकते हो। देन उसी तरीके से आपको यहाँ पे और डार्क इफेक्ट बहुत सारे मिलेंगे, जैसे कि हाई सेचुरेशन, ये देख सकते हो काफ़ी कमाल का डार्क इफेक्ट है जो हमने मैनुअली क्रिएट किया था, उससे भी अच्छा लग रहा है हमारी वीडियो के ऊपर। ये था हमारा मैनुअल क्रिएशन, जैसे कि ये वाला मैंने मैनुअली क्रिएट करके आपको दिखाया था और ये अप्लाई करने के बाद देख सकते हो ये वाला ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। या फिर यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे डार्क इफेक्ट मिलेंगे, जस्ट आप यहाँ ये एक ब्लैक गोल्ड यूज़ कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन से फीचर में आपको सबसे पहले एक ब्लैक गोल्ड, देन उसके बाद यहाँ पे जो हाई सेचुरेशन है और स्टार्टिंग का ये वाला, ठीक है। ये तीन आपको यहाँ फीचर में मिल जाएंगे और भी यहाँ पे आपको बहुत सारे मिलेंगे। जस्ट आप इसे आज जितना ज़्यादा ट्राई कर करके देखोगे आपको यहाँ पे और बहुत सारे मिलते जाएंगे, तो आप यहाँ से ट्राई कर लेना। तीन मैंने आपको दिखा दिया कि कौन कौन से हैं, ठीक है। जैसे कि ये वाला भी देख सकते हो, ये भी डार्क इफेक्ट हमें प्रोवाइड कर रहा है जो कि काफ़ी सही है। नाइट सीन में अगर हम जाएँ तो नाइट सीन में भी हमें काफ़ी सारा ऐसा मिलेगा जो कि हमें डार्क इफेक्ट प्रोवाइड करेगा। तो मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ हाई सेचुरेशन एंड इसका यहाँ से ओपेसिटी को भी हम इंक्रीज कर देते हैं ताकि पूरा अच्छा रहे एंड उसके बाद डन करते हैं। तो आप देख सकते हो इस तरीके से ये हमारा नॉर्मल था और उसके बाद मैनुअली हम इस तरीके से एडिट करके इसे डार्क इफेक्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। अब इस तरीके बोलोगे डार्क इफेक्ट क्यों क्रिएट करना, तो आप एस्थेटिक रील वीडियो जब आप क्रिएट करोगे ना तो उस टाइप का डार्क इफेक्ट अप्लाई करोगे वीडियो के ऊपर तो बड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो वहाँ पे ये काम आ सकता है, जैसे कि मैनुअली ये हमारा एडिटिंग था और ये यहाँ पे एक फ़िल्टर को सेलेक्ट करके हमने एडिट किया, ठीक है। तो ये था हमारा स्टेप जिसकी हेल्प से आप यहाँ पे डार्क इफेक्ट अपनी वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, वीडियो क्रिएट हो जाएगा। देन आप सिंपली से एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेना। आई होप आपको ये दोनों तीनों जितने भी तरीके मैंने बताए वो आपको पसंद आए होंगे। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।